गोड़ा जिले में लगातार अपराद बढ़ते जा रहे हैं को अंजान दिया गया कि अध्युक्त सक्ति शरुक्पा से वाक्षन गौरव कुण्ज गोटाई से बोल रही है आज जो मेरे साथ हुआ जो हमारे साथ तुदा चाहे हुआ आवाय आश्रम ने घुश के हमें जो परिशान किया गया हमारी सेल मन की गई हमारी साथना नस्क्री रही हम साथों को जुपतंगी किया गया उरे आश्रम में सभी को परिशान किया गया मारा पीटा गया सब को रूम ममल कर दिया सब को पीटा हमारे साथ जो उन्होंने दुराचार किया जो हमारी सेल महले किया हमारी साथना महले किया वो इसके लिए हम आई चाहते हैं सरकार से कि उन चार मुलड़कों को भासी की सजा दी जाए अगर हम साधू के साथ ऐसे होता है तो हमारे दाजी की हमारे देश की बच्चियां और बाता है ने कहां सुरक्षिक रह पाती है अगर सरकार यह नहीं करती है तो फिर सरकार के होने का क्या मतलब है हम ऐसे ही अलग जियेंगे तो आप क्यूं हो आपका होने का क्या है वही इसकी सूचना मिलने पर मुसफिल थाना पुलिस घटन अस्थल पर पहुची जिसके बाद तीन संदीग दोसी को गिरफतार कर लिया गया वही पिडित सादवी ने गोड़ा पुलिस कफ्तों को अपनो बयाउन दिया और निया की अपिल की गोड़ा पुलिस कफ्तों वाई एस रमेश ने बताया कि इस ममले की जौच एक स्पेसल फॉरंसिक टीम द्वारा की जाएगी मुपसिल थाना अंतरगत एक माहरशी हास्तम में ग्यांग रिप का मामला जो है जैसे विक्तिन के बयान पर एक ग्यांग रिप का मामला सामने आया हुआ है हम लोग उसमें एक स्पेशल इंवेस्टिगेशन टीम टाउन इंस्पेक्टर के नित्रक्तर में और थाना प्रबारी मुवसिल और थाना प्रबारी महिला एक टीम गटिक किया है और लगे हम लोगों ने जोतीन आद्मी को जो है संदिक को संग को ठाने पर बुलाकर पूस्टाज जारी है और बहुत जल्डी से जो है ये प्रबारी मुश्टाज जारी है सर हथियार के साथ जो है क्या हथियार वेगरा कुछ बरामद हुआ है सर अभी हम लोग पूसाज जारी है अभी हम लोग कुछ तंदिक लोग को लिख आया है बहुत सारे डिटेल इंवेस्टिकेशन किया जा रहा है और मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा आपको सजार दिलाने है स्ट वूंख ये कंटिक है इतने सुनसान जगह भीड़ के मुझा असराम बनाया गया और को अब तक गिरफ्तारी कितने लोगां कि अभी हम लोग संदिक के रूप में जो है पूस्टाज करने के लिए लेकर आया हैं अभी हम लोग अभी अनुसंदा इतना ही बता सकेंगे जैसे ही खुलासा होगा तुरंत आप लोगों को ख़बर किया जाए